इस मूवी से बहुत सारे गेम्स और मूवी भी इंस्पार्ड है यह एक जापनिज मूवी है जिसके आइम डिवी रेटिंग 7.6 और रोटान टोमेटोस पर इसे 88% है तो चले इस मूवी को इसमें करना स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमें कुछ इंफॉर्मे की वज़े से 10 लाग लोग के जॉब चले गए 8 लाग बच्चों ने स्कूल छोड़ दी उसी वज़े से बहुत ज्यादा क्राइम बढ़ गया बड़े लोग बच्चों से डरने लगके उसलिए उन्होंने एक पास किया जिसका नाम है बियार एक्ट यानि की बैटल रोयल आ हमारी फिर मूवी की स्टोरी हमारे में क्यारे जिसका नाम हमें नाना हरा ये बदाना स्टार्ट करता है ये कहता है कि जब मैं 4th grade में था तो मेरी मदर मुझे छोड़ कर चली गई उसके 7th grade के 1st day पर जब वो घर पर आया तब उसके फादर ने खुद कुशी कर ली थी उसक बद नेकसिन में हमेंぎ teacher देखते हैं जिनका नाम है कवाडा एक classroom से जब बहार निकल तो एक लड़का इनके पेर पर चाकु मार देता है चाकु मारने वाले लटगे का नाम नोबू था नोबू के हाथ से चाकु गिर गया था अगर चाकु कवडा को मिल जाता तो नोबू टुरबल में आता तो उसकी फ्रेंड जिसका नाम था नोरिको उसने चाकु उठा लिया और छुपा दिया उसके बाद वो टीचर स्कूल छोड़ कर चले गए स्कूल के सब बच्चों की लाइफ नॉर्मल सी चल रहे थी एक दिन वो ट्रीप पर जा रहे थे इस ट्रीप पर हम देख सकते हैं कि नोरी को नानाहरा के पास आ दिये उसने नानाहरा के लिए कुछ कुकीज बेक की थी वो उसे दे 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 दिये एक्च्वल में नोरीको को नानाहरा पर क्रश है इनके पास कैमेरा है तो नानाहरा नोबू नोरीको यह सब पिक्चर लेते हैं कुछ समय बात हम डारेक्ली देख सकते हैं इस बस के सब बच्चे ड्रग ठोकर बेहोश पड़े हुए है इन्हें एक deserted island पर ले जाया जाता है और classroom में रखा जाता है ये सब होश में आते है तो directly इसी classroom में है ये जब आसपास देखते है तो इनकी classroom में और भी दो अलग बच्चे है थोड़ी दर में helicopter आता है और वहाँ स है कि ये दोना transfer students है इनसे तुम सही से पेशाना यहाँ पर जब वो नूबु को देखते है तो उसके पास जाकर उसे गए थे कि तुमने मुझे बहुत ही हर्ट कर दिया था तुम्हें उसके बाद school छोड़ दिनी चाहिए थे कवाड़ा फिर board पर BR Act लिखते है यहाँ चल कह रहा है यह students को समझ में नहीं आता कवाड़ा कहते हैं कि तुम लोग adults का respect नहीं करते इसलिए तुम्हारे लिए ही special यह rule बनवाया गया है students जब उने teacher के भारे में पुछते है तो कवाड़ा directly उनके teacher की लाश ही यहाँ बढ़ राता है सब बच्चे बहुत ही डर जाते है लास रूम में फिर screen लाया जाता है जहाँ पर anchor lady इस game के सब rules बताने वाली है वीडियो जरा से start होती है और regular की बाते करी होती है कवाड़ा चाको लेकर directly उसके सर में डाल देता है वो बोलता है कि मैंने सब लोग को शान बैटने के लिए कहा था सब लोग और बीडर जाते है सब भागने की कोशिश करते है पर उनके आसपास soldiers है तो कहीं भी भाग नहीं सकते है इसके बाद वीडियो फेस से play होती है और हमें game के बार में पता चलता है यह सब लोग एक deserted island पर है जिसका radius 10 km का है इनको एक दूसरे को मार डालना है इनके पूरे class में एक ही बच्चा जिन्दा रहेगा अगर इन बच्चों ने team बना ली और decide किया कि वो एक दूसरे को नहीं मारेंगे तब government officials इन सब लोग को मार देंगे इन सब के गले में डिवाइस है जो government activate करकर उ इस तरह से PUBG में zone होता है उसी तरह से इस game में भी danger zone रहने वाले है अगर कोई danger zone में रहा तब भी उसके neck का device explode हो जाएगा नोबू को यह सब सही नहीं लगता और वो out of control हो जाता है कवाड़ा गुस्य में उसका neck का device activate कर देते है उससे निकालने की बहुत कोशिश करता है पर से वीडियो प्ले होती है इन सब students के पास सिर्फ तीन दीन है इस game को complete करने के लिए अगर वो नहीं कर पाया तो फिर भी सब लोग को मार दिया जाएगा इन्हें एक बैक दी जाएगी जिसमें उनके लिए life supply और एक weapon रहेगा weapon भी अलग-अलग होंगे क्योंकि life में हर एक को से जाता है तो बाहर नोरिको के लिए वो वेट करने वाला है बाहर आकर एक लड़की को देखता है तब उसके नेक में एक arrow है अल्रेडी ये game स्टार्ट हो चुका है एरो वाला लड़का नानाहरा को भी मारने वाला था तब ही नोरिको आती है और ये दोनों वहाँ से वो अपने फ्रेंड को नहीं मारना चाता था पर खुद के प्रोटेक्शन के लिए उसने उसको मार ढाला खुद के सर्वाइवल के लिए एक सेकर्ड में दोस्त दुश्मन बन चुके है नानाहरा और नोरिको भागते भागते समुदनर के पास एक केव में छुप जाते है नोरिको के पास बाइनकुलर से और नानाहरे के पास एक शील्ड इन वेपन से वो किसी को भी हट नहीं कर सकते है नानाहरा नोरिको से कहता है कि हमारे फ्रेंड के साथ हम रह सकते है उस तरीके से हम सेफ रहेंगे नोरिको कहती ही कि नहीं मैं किसी पर भी ट्रस नहीं कर सकती हमें एक flashback दिखाय जाता है जिसमें नोरिको को कुछ लड़किया बहुत ही चीड़ा रही थी इसका reason क्या था यह movie में आगे हमें पता चलेगा नानाहरा को अपने friend नोबु के लिए बहुत बुरा लगता है नानाहरा और नोबु यह दोनों roommates थे एक flashback में हम देखते है कि नो नोरिको नानहरा से कहती है कि मुझे लगता है कि यह सब मेरी ही गल्ती है मैंने ही उसे स्ट्रीप पर invite किया था नानहरा कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो खुद आना चाहता था वो खुद अपने आपको दोशी मानता है हो कहता है कि मुझे उससे protect करना चाहिए था वो नोरिकों को प्रॉमिस करते हैं कुछ भी हो जाए लास्त तक मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा इसके बाद नेक सीन में हम ड्रांसपर स्टुडेंट जिसका राह में किरियामा इसको देखते हैं कुछ बच्चों ने कुछ बच्चों ने टीम बना ली हैं और मिलकर सब ल इसके नेक सीन में एक कपल हम देख सकते हैं किसी को मारना इन्हें पसंद नहीं है तो गेम वो खेलना नहीं चाहते हैं इन्हें लगता है कि इनके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है तो इस सुसाइड करना चूज करते हैं एक क्लिप से वो जम करते हैं इसके बाद हमारा और ए तो इसी टेजर से मिज़स को उसे शोक देना चाहती है यह लड़की जब भागने लगती है तो मिज़स को एक सिकल से उसका गला चीर देती है इसके बाद सुबह आती है कौन-कौन मर चुका है इसकी अनौंस्मेंट कवाड़ा करता है इस आइलंड के डेंग्जर जोन भी सब ही मारना चाहता पर इलटका सुनता नहीं लिए नाना-हरा पर ऐटक कर देते हैं यह जरह हिल जैसी जगाब भरी थे जब यह वहाँ से रोल होकर नीचे गिरते अ पॉर जो नाना हरको मारने वाला था ये खुद इंचोर हो जाता है यह खतम पर स्टूडेंट है जिसने गेम जोइन किया है जॉन नोरी को और नानाहरा को नहीं मारने वाला अचानाक से नानाहरा को दो लेडिकियों की आवाज आती है यह लेडिकिया मौंटन पर खड़ी होकर कहे रही होती है कि इन्हें फाइट नहीं करने हैं यह मिलकर टीम बना सकते हैं यह दोनो नानाहरा की फ्रेंट से नानाहरा इशिसे पहचान लेता है तो उसे आवाज देता यह uh कहता है कि इस तरह से तुम कुछ decision लोगे तो जल्दी मर जाओगे अगर तुम यह गेम नहीं खहलना चाते तुम्हारे पास एक ही लड़कियों को किरियामा जाकर मार डालता है जौन कहता है यह जल्दी से यहां से हम भाग जलते हैं वरना वो हमारे पास भी आ जाएगा इसके बाद हम देखते हैं कि मिट्सुके के पास एक लड़की आती है उस लड़की का एक बॉइफ्रेंड था जिसको मिट्सुको ने प तबियत खराब हो रही है एक घर वो देखते हैं और घर के पास पहुचते हैं जौन अल्रेड़ी वहा है इस घर में कुछ मेडिसिन्स विगरा थी जो नौरी कोकुव देता है वह अब ज़रा रेस्ट करती हैं नेक्स सिन में हम कुछ लड़के देखते हैं उन्होंने इस आ चल चुका है उसके नेक के डिवाइस में एक माइक्रोफोन है जिससे सब बाते कवाड़ा और उसकी टीम सुन सकते हैं वो स्क्रीन पर कुछ चीज़े टाइप करता है और यह सब चीज़े अपने फ्रेंज को लाने के लिए कहता है इन सब चीजों से वो बॉम बनाने वाला इसके बाद एक लड़की कौम देखते हैं जिसका नाम है चिक्सुआ चिक्सुआ को फेटनेस अचा लगता है तो इस आइलन्ड पर वो रन करती है उसके पास फीर एक लड़का आता है कि वो तुम से बहुत ही प्यार करता हूं यह लड़का कहता है कि शायद इस आइलन्ड पर हम मर जाएंगे उसके पहले उसे चिक्सुआ के साथ इंडिमेट होना है वो उसे भाव नहीं देती तो यह लड़का उस पर एरो रख कर उसे रुखने के लिए कहता है जल्दी से उससे एरो चलता है और चिक्सुआ थोड़ी सी इंजोर होती है यह दोनों फाइट करते हैं वो हिरो की को पसंद करती थी हिरो की उसे सहाना देता है और उसके आम्स में ही वो मर जाती है इसके बाद हम फिर से नोरी को नानाहरा और जॉन को देखते है नोरी को रेस ले रही थी अब वो जाक चुकी है जॉन अब उसकी खुद की स्टोरी इन दोनों को बताता है वो ग गर्डफेंड ने उस पर गोली चलाई, जौन ने फिर उसे मार डाला, मुएते मरते गर्डफेंड की फेस पर स्माइल थी, उसने जौन को थेंक्यू कहा, इन दोनों के एक साथ फोटो है वो नौरिको को दिखाता है, नौरिको को कहती है कि तुम्हारी गर्डफेंड तुमसे उसे बहुत प्यार करती थी उसने जानबूच कर यह सब किया जॉन अभी भी फिगर आउट नहीं कर पाया कि उसकी गर्फेंट मरते मरते उसे इतनी स्माइल कैसे देख कर गई यह सब बात ही कर रहे थे तब एक किरियामा एक लड़के को मारते मारते वहाँ पहुच गया उस और जोड़ेक को उसने मार डाला और नोरीज किया घर में कुछ लोग हैं उसने घर में बॉइंब डाला सब लोग पर गोलिया चलाएं यह इन शब मार सकता था तो नानहारा उसको । इस्ट्रैक करने के लिए वहाँ से भागने लग गया उसने जॉन और नोरिकों को दोनों को सेफ कर दिया नानाहरा एक जगा पर स्टक हो गया किरियामा उसे मारने वाला था तब किरियामा की गन स्टक हो गए नानाहरा का एक फ्रेंड वहाँ पहुच गया और उसने नानाहरा नानाहरा एक लाइट हाउस में है उसके पास एक लड़की है जिसने उसे मलम बट्टी की है यह उसकी और एक फ्रेंड है नानाहरा उसकी फ्रेंड को कहता है कि नोरिको और जॉन एक साथ है जॉन के पास एक प्लान है जिससे हो हम सब को बचा सकता है यह लड़की नानाहरा को रेस्ट करने देती है और अपने दूसरी फ्रेंड्स के पास आ जाती है इन लड़कियों के ग्रूप में एक लड़की है उसे लगता है कि उसके बॉइफरेंड को नानाहरा ने मार डाला है उसका बॉइफरेंड एक्स वाला लड़का था नानाहरा उसे मारना नहीं चाहता थ नानाहरा को कुछ खाने के लिए देने वाले थे लड़की बदला लेने के लिए उसके खाने में जहर मिला देती है। पर सब लोग शक करने लग गया और एक दूसरे को उन्होंने मार डाला जिस लड़की ने पॉईजन मिलाया था वो नीचे छुप गई थी और वो बच गई उसकी वज़े से उसकी इतनी सारी फ्रेंड्स मर के तो उसे बहुत पच्टाव हुआ बहार जाकर उसने खुदकुश को पसंद करता था और हमेशा से उसे अनप्रोप्रेटली बाते करता था नोबुको भी नोरीको अच्छी लगती थी और उसे पसंद ने आया उसने बदला लेने के लिए कवाडा के पेर पर चाकु मारा था नोरीको को लड़किया चिड़ा थी थी इसका रीजन भी पर फिर भी नोरीगो को ढूडने के लिए निकल पड़ता है और उसके सपने में उसका फरी नोब। आता है उसे गयता है। नोरिको का हमेशा खयाल रखना, वो फिर से उठकर आगे चलने लगता है, नोरिको और जॉन एक साथ है, यह जोन डेंजर जोन में आ चुके हैं, तो जल्दी से वहाँ से भागते हैं, नोरिको पीछे रहे जाती है, और जॉन आगे निकलता है, जॉन नोरिको को ढूंडने प इसके बाद निकसिन में हमें हिरो की फेस से दिखाया चाता है, हिरो की एक लड़की को ढूंड रहा था, यह लड़की उसे मिल गए, पर बहुत दिडरी हुई थी, उसने डर कर हिरो की पर बहुत सारी गोलिया चला है, और उसे मार डाला, हिरो की ने मरते मरते का, कि मैं यह सुनकर लड़कि को बहुत बुरा लगता है यह बहुत रोती है खेथी है कि अगर तुम्हें पसण करते थे अब तुम्हें मुझे बताना चाहिए था मिच्सू को भी यहां पहुंच Robin झाती है और इस लड़कि को माr mural दिया मिच्सू को हमारा बहुत ही स्टेल से नीचे गिर कर वो आदमी वही मर गया उसका चाइल्ड होड बहुत ही हाड रहा है इसके बाद हम देखते हैं मिट्सुको और किरियामा एक दूसरे के आमने सामने आ जाते हैं यह दोनों बहुत ही टफ है एक दूसरे को भारी बढ़ते हैं पर लास्ट में किरियामा उसे मार डालता है फिस्से हमें हैकर्स और उसके फ्रेंड दिखाया जाते है है कर एक प्रोग्राम मनाता है और कवार्डा के पूरे system को hack कर लेता है कवार्डा और इसकी टीम को पूरे system को shut down करना पड़ता है अब इनका next plan है कि जो बाम उन्हेंने बनाए है वो कवार्डे क उसने बनाया था इसी बॉम को एक्टिवेट करता है और ब्लास कर देता है इस बॉम की स्मूक को देखकर वहाँ पर नोरिको नानहरा और जॉन पहुचते हैं यहाँ पर वो देखते हैं तो किरियामा अभी भी चल रहा है बॉम की वज़े से वो अंधा हो चुका है पर फिर भ लोग मर चुके हैं जॉन नोरिको और नानहरा यह सिर्फ तीनी लोग बचे हुए हैं इस सम्मूंदर के बास आते हैं और सोचते हैं कि अब इन्हें क्या करना चाहिए जॉन गैदा है कि तुम लोग बहुत ही भोले हो मेरे प्लैन के लिए तुम पर्फेक्ट है मैं जब इस सिस्टम खराब हो चुका है उसे पता नहीं है नोरिको और नानहरा अभी भी जिन्दा है जॉन को पता था कि कवाड़ा उनकी बाते सुन सकता है उसने प्लैन बनाया था नोरिको और नानहरा इस आलेंड पर ही छुप जाते हैं कवाड़ा डिक्लेर करता है कि गेम अब ऑफ प्राइस नहीं होता उसे पहले ही पता था कि जौन का है प्लैन है कवाड़ा फिर इन सब को एक पेंटिन दिखाता है इस पेंटिंग में सिर्फ नोरिको इस आइलेंड पर जिंदा है और सब लोग मर चुके हैं यह पेंट किया हुआ है कवाड़ा अपने ट्विस्टेड व मुझे मार डालो नानाहरा उसे नहीं मार सकता कवाड़ा अपनी गन निकालता है और नोरिको पर रखता है नानाहरा फिर उसे मार डालता है कवाड़ा के हाथ में जो गन थी वो एक टॉय गन थी गोली लग कर कवाड़ा नीची गिरता है इनके ऑफिस में कवाड़ा के और जॉन उसे सही डारेक्षन में लेकर जाता है जॉन बहुत ही इंजोर्ट है तो नानाहरा को कहता है कि इसी डारेक्षन में तुम स्टेर करते रहना वो फिर नीचे गीर कर रेस्ट करता है जॉन अपनी गर्फरेंड को याद करकर मर जाता है अब नानाहरा और नोरी को यह तो इन दोनों बच चुके हैं गॉवर्मेंट ko पता है यह दोनों Ewopa हूचे है वह इन दोनों को ढूडने की कोशिश करते है पर इज दोनों विजिलेंटी की तरहा खूंते हैं किसी की भी नजर मीन आते नानाहरा लास्ट में हमें कहकर जाता है कि जब तक हम जिन्दा है तब तक हम फाइट करते रहने वाले है यानि कि नानाहरा जिस पर बिलीव करता है नौरिकों को उसे बचाना है तो इसके लिए हमेशा वो ट्राय करते रहने वाला है यह यह मुवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस चालों को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दावने मत भूलिया